दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 2.4 से क्वेश्चन नंबर वन है। हमारी नई एक्सरसाइज शुरू हो गई आज से और इसका क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे। क्या है क्वेश्चन नंबर वन हमारा? फ़र्स्ट पार्ट हमारा 12 divided by T upon four. क्या हमारा फ़र्स्ट पार्ट हम देखेंगे 12, ये डिवाइड का साइन है और कितना है थ्री अपॉन फोर। हम क्या देख रहे हैं कि फ़र्स्ट वाला हमारा 12 है, फिर डिवाइड है ये fraction में थ्री अपॉन फोर, तो it mean हमें इसको भी fraction में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ट्वेल्व के नीचे अगर हम वन लगाते हैं तो हमारे क्वेश्चन में कोई डिफरेंस नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम वन से वन का आप किसी भी नंबर से डिवाइड करो या मल्टीप्लाई करो तो सेम नंबर रहता है। ठीक है, आज जैसे मैंने बोला वन को डिवाइड करो ट्वेल्व से, क्या रहेगा, ट्वेल्व ही रहेगा। वन को डिवाइड करो ट्वेल्व से, वन ट्वेल्व से ट्वेल्व रहेगा, तो इससे वन से कोई फर्क नहीं करते, इसलिए हम वन लगा लेते। अब हमारा ये भी fraction में हो गया, ये भी fraction में हो गया। अगर अब मुझे इसको सॉल्व करना है तो मुझे क्या करना, ट्वेल्व अपॉन वन तो ऐसे रखेंगे इसको, ये जो डिवाइड का साइन है इसको मल्टीप्लाई करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पीछे वाला नंबर, ये डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर बनाना पड़ता है और न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर। देखो ये मल्टीप्लाई का साइन चेंज किया हमने, यहाँ डिवाइड था यहाँ मल्टीप्लाई लगाया, लेकिन यहाँ क्या किया, फोर को ऊपर ले गए और थ्री को नीचे, फोर को यहाँ ले गए और थ्री को यहाँ ले आए डिनोमिनेटर, तो ये मल्टीप्लाई में आ गया। अब ये मल्टीप्लाई में अब ये सिंपल हो गया हमारी क्वेश्चन, सिंपल क्या होगा, ट्वेल्व फोर से कितना हो जाएगा, ट्वेल्व फोर से फोर्टी एट अपॉन थ्री। आप जाए तो काटना चाहे तो कट जाएगा, नहीं तो आपका आंसर भी ये हो सकता है। अगर काटना चाहे तो हमारा आंसर थ्री वन जा थ्री और वन बच रहा, थ्री सिक्स जा एट्टीन, तो हमारा आंसर कितना आ गया एट्टीन, हमारा आंसर कितना आ गया एट्टीन। ठीक है, ऐसे मैं सेकंड पार्ट देखूंगा, अगर फोर्टीन डिवाइडेड बाई कितना है, फाइव अपॉन सिक्स है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको fraction बनाएंगे, तो वन रख दिया, ये fraction में आ गया हमारा। अब ये फोर्टीन अपॉन वन तो सेम रहेगा, लेकिन हमें कन्वर्ट क्या करना, मल्टी यहाँ मल्टीप्लाई का साइन डिवाइड किया जाएगा मल्टीप्लाई, लेकिन यहाँ क्या आ जाएगा, डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर बन जाएगा, numerator denominator, means six upon five हो जाएगा। कितना हो जाएगा, सिक्स अपॉन फाइव। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, सिक्स फोर जा कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, और सिक्स वन जा सिक्स और टू कैरी थी, कितना हो जाएगा एट, और फाइव वन जा कितना होता है फाइव, तो ये तो कट नहीं रहा, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, ऐसे हमारा हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट हमारा, हमारा नेक्स्ट पार्ट क्या है, आ, हमारा eight divided by seven upon three है। वही सबसे पहले fraction में करना है इसको, तो वन लगा देंगे। अब यही, अब one one upon eight upon one multiply करना है, क्योंकि डिवाइड का साइन मल्टीप्लाई में करने के लिए हमारा थ्री अपॉन सेवन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि हमारा मल्टीप्लाई का साइन लगाना है, तो क्या करेंगे, अब एट थ्री से कितना हो जाएगा, एट थ्री का ट्वेंटी फोर और अपॉन वन सेवन जा सेवन, ये हमारा आंसर आ गया थर्ड पार्ट का। ऐसे हम देखेंगे फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट हम देखेंगे, हमारा है four divided by eight upon three, ठीक है, ये हमारा है। अब हमने क्या किया, fraction में करना है इसको, तो वन। अब अगर हम इसको मल्टीप्लाई में करेंगे तो फोर अपॉन वन, यहाँ डिवाइड की जगह मल्टीप्लाई का साइन, तो वही थ्री अपॉन एट हो जाएगा। पीछे वाला जो fraction हमारा वो चेंज हो जाता है, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन जाता है और न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन जाता है, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई का साइन लगा दिया हमने। तो <clears throat> फोर थ्री जा कितना होता, ट्वेल्व होता है, और एट वन जा एट। आप चाहो तो इसको काट सकते हैं, अगर आप आगे काटना चाहें। फोर की टेबल में फोर थ्री जा ट्वेल्व और फोर टू जा एट, तो हमारा आंसर होगा थ्री अपॉन टू। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, three upon two. Okay, next हम देखेंगे हमारा थ्री है divided by two one upon three. अब हमारा ये मिक्स में आ गया, तो ये तो पहले इसको तो सिंपली fraction में कर दो, वन लगा दो, ये डिवाइडेड। अब थ्री टू या इन दोनों का मल्टीप्लाई होता है, थ्री टू या सिक्स और वन प्लस कर देंगे सेवन, सेवन अपॉन थ्री, ठीक है। अब सेम प्रोसेस है, आपको क्या करना है, थ्री अपॉन वन यहाँ मल्टीप्लाई का साइन लगाना है, थ्री अपॉन सेवन कर देना है, ठीक है। अब थ्री थ्री जा नाइन और सेवन वन जा सेवन, तो हमारा आंसर नाइन अपॉन सेवन आ गया। नेक्स्ट हमारा लास्ट वन है six question, five divided by three four upon seven. तो वही फाइव तो ऐसे रहेगा, इसके नीचे आप वन लगा दो, fraction में कर दो, डिवाइडेड सेवन थ्री से कितना ट्वेंटी वन होता, ट्वेंटी वन में फोर प्लस करेंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, वही मल्टीप्लाई करने के लिए वन, ये मल्टीप्लाई का साइन, सेवन ऊपर चला जाएगा, ट्वेंटी फाइव नीचे आ जाएगा। आप चाहे तो काट सकते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, क्योंकि मल्टीप्लाई का साइन है तो कट जाता है, इधर से इधर, इधर से इधर भी कट जाता है, ठीक है। तो फाइव वन जा सेवन वन जा कितना होता है सेवन, और फाइव वन जा फाइव, तो ये हमारे आंसर्स हो गए। ओके, तो थैंक यू।